ऑटो रिक्शा में बैठते ये हैं सिंगापुर के राष्ट्रपति। सिंगापुर के राष्ट्रपति थर्मन शनमुगरत्नम और वो राजस्थान की गलियों में पैदल घूम रहे हैं।
चंद रोज के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेज और दीगर हसास शख्सियात पर हमलों का सिलसिला बढ़ गया।
इसकी वजह यह है कि हम मुसलमान हैं।
सिंगापुर में जितना बिजनेस हो रहा है वो तमाम का तमाम सिर्फ और सिर्फ इंडियन नेवी की वजह से हो रहा है।
modi साहब की वैसे ही सबके साथ बनती है, तो वो हर दिल अजीज है।
राजस्थान के जैसलमेर के किलों, स्मारकों और सड़कों पर उन्हें घूमते हुए देखा गया है। राष्ट्रपति के साथ आए कई विदेशी मेहमानों ने पटवा हवेली का भी दौरा किया।
I think it is a great example कि भारत किस तरीके से अपने एग्जाम्पल्स पूरे वर्ल्ड में सेट कर रहा है।
ब्रिगेडियर साहब, ये गैर मुल्कियों पर हमला, पाकिस्तानी फोर्सेस पर हमला, पाकिस्तानी शहरियों पर हमला, पिछले कुछ दिन में हम देख रहे हैं, कुछ हफ्ते में कि ये वाक़यात बढ़ रहे हैं दहशतगर्दी के।
सिंगापुर को कहा जाता है कि वो second largest investor in India.
एक फॉरेनर का पॉइंट ऑफ व्यू पाकिस्तान के बारे में एक परसेप्शन है क्या? उसका परसेप्शन अगर ये है कि वहाँ पे बुरखों में ख़वातीन है और मर्दों ने चादरें पहन के क्लाशनकोफ उठाई हुई है, तो वो कभी भी इस जगह का रुख नहीं करे।
जिसकी जो इन्वेस्टमेंट है, जो क्युमुलेटिव इन्वेस्टमेंट है, जो फॉरेन डायरेक्ट का इन्वेस्टमेंट का जो इनफ्लो है इंडिया के अंदर, वो ईयर 2000 से लेके ईयर 2023 तक 153 बिलियन डॉलर है।
आप कहीं ना जाएं, जिनसे हम अलग हुए हैं आप उनको देख लें, भारत आज कहाँ खड़ा है, जिनसे हम अलग होकर आए हैं और आज हम कहाँ पर खड़े हैं।
पाकिस्तान के साथ सारे मुल्कों की ही तकरीबन नहीं बनती है। एक तो उसकी वजह यह है कि हम मुसलमान हैं।
तो भाई क्या यूएई मुसलमान नहीं है, सऊदीया मुसलमान नहीं है, तुर्की, ईरान, इराक, इन सब की इंडिया के साथ बनती है। फिर हम ऐसे कौन से खास मुसलमान हैं जो हमारी ही किसी के साथ नहीं बनती? हमारी तो अफगानिस्तान के साथ नहीं बनती, वो भी मुसलमान है, फिर हम कैसे मुसलमान हैं?
लेकिन हमें देखना चाहिए कि इंडिया को ये अपॉर्चुनिटी क्यों मिली। इंडिया तो गुर्बत में जा रहा था, यही आबादी उसके ऊपर बोझ बन जानी थी। उसको अपॉर्चुनिटी इसलिए बनी क्योंकि उनकी अगर हम पॉलिटिकल सिचुएशन देखें तो बहुत ज़्यादा स्टेबल है और उसकी modi की जो पॉलिसीज़ देखी जाए, बेशक वो एंटी मुस्लिम है, लेकिन उसकी पॉलिसी देखे जाए अपने हिंदुओं के लिए तो उसकी पॉलिसी क्लियर है ना। हमारे मुसलमान हुक्मरानों की तो पॉलिसी हमारे लिए क्लियर नहीं।
अब उनकी जो पॉलिसीज़ है वो एंटी मुस्लिम भी नहीं रही। आप देखें कि वहाँ पे मुसलमानों के लिए वो कितना काम कर रहे हैं। इवन कि वहाँ पे मुसलमान ख़वातीन का ये कहना है कि narendra modi के होते हुए हमें किसी भाई की ज़रूरत नहीं है, narendra modi हमारे भाईजान होने के तमाम फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। तो अब हम ये भी नहीं कह सकते क्योंकि बहुत सारे मुस्लिम ममालिक इंडिया में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। आप देखें कि यूएई के अंदर एक मंदिर खुलने जा रहा है। आप कुछ दिन पहले सऊदीया की बात करें तो सऊदीया ने जो है अल्कोहल अलाउ कर दिया अपने वहाँ पर डिप्लोमेट्स के लिए। उसके साथ साथ सऊदीया के इंडिया के साथ कितने अच्छे ताल्लुकात हैं।
जी मिस, इस सारी हिस्ट्री को अगर हमने अभी करंट सिचुएशन समझनी है तो हमें पिछले 50 साल में जाना होगा। पिछले 50 साल में आप जाती हैं तो आपको पता चलेगा जितने भी मुसलमान बड़े बड़े लीडर्स थे, चाहे वो पाकिस्तान में थे चाहे वो किसी भी कंट्री में थे, सबका ऐसे मर्डर हुआ कि आज तक नहीं पता चलता। जब आपकी लीडरशिप ख़त्म होती है उसके बाद ऐसे लीडर्स आते हैं तो यही हाल होता है। अभी जी की जो करंट सिचुएशन है वो पिछले 50 साल में जो कुछ हुआ उसके असरात आपको अब नज़र आ रहे हैं। और दूसरी बात मैं आपको करना चाहूँगा कि आप कैसे कह रही हैं कि देखें वहाँ की मुस्लिम कम्युनिटी, modi ने अपना एजेंडा बड़ा क्लियरली बताया। आप पाकिस्तानी हो के आप कह रही हैं कि वहाँ के मुसलमान सिक्योर हैं, तो देखिए उन्होंने अपना पैगाम कैसे हमारे अंदर इंसर्ट किया हुआ है।
इसमें मैं थोड़ी सी बात ऐड करता हूँ कि मैं बीपीओ में काम करता हूँ, ट्रकिंग डिस्पैच कंपनी में। तो वहाँ की जो यूएसए की सबसे बड़ी कंपनी है trucking TQL, total quality logistic. अब उसका जो मेन हेडक्वार्टर है वो इंडिया में है। वो किस वजह से है? क्योंकि जो उसका narendra modi है वो अपने बिजनेसमैन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है उनको।
इसमें कोई शक नहीं है, वो अपने मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करने वालों को फेवरेबल पॉलिसीज देते हैं, अच्छे उनको जो है वो रिटर्न्स मिलते हैं, इसीलिए वहाँ पर इन्वेस्टर जो है वो जाके इन्वेस्ट करता है।
जी, उनको एक तो narendra modi खुद अपने साथ लेके चलता है, अपने उनको लिवरेजेस देते हैं, उनके टैक्स माफ़ करते हैं, उनको साथ लेके चलते हैं, इसी वजह से सारे इन्वेस्टमेंट उधर आती हैं। अब ये देख लो कि उनका माइक्रोसॉफ्ट का जो वो सीईओ है वो इंडियन है, तो पाकिस्तान के पास क्या अपॉर्चुनिटी है? कुछ भी नहीं है।
अच्छा, अगर हम अभी थोड़ा सा कंपैरिजन करें इंडिया और पाकिस्तान के education के मेयार पर, तो क्या मेजर फ़र्क देखते हैं? क्या पाकिस्तान के education के निज़ाम से सेटिस्फाइड हैं?
मैम, हम education का जो सिस्टम है उससे सेटिस्फाई नहीं है, लेकिन जो मेयार है ना, क्वालिटी है, वो वाकई बहुत अच्छी है। बहुत से साउथ अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं जो कि यहाँ पे पढ़ने आते हैं, हमारे क्लास फेलोज़ हैं जो दूसरी कंट्री से आए हुए हैं। एक और चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा, अगर पाकिस्तान अपनी तरक्की चाहता है तो इंडिया से ताल्लुकात ठीक करे, अपने बॉर्डर ओपन करे। वहाँ का जब स्टूडेंट यहाँ पे लाहौर में स्टडी करने आएगा तो आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा तरक्की होगी। तो पहला हल यही है, आप कश्मीर को हल करें, अपने मसले हल करें, अपने पड़ोसियों के साथ अच्छा ताल्लुकात कायम करें।
भारत सिंगापुर को ये बता रहा है कि आप अगर एक महफूज कारोबार कर रहे हैं तो that is because of India। और वो ये इस तरह कि हाल ही में आपने देखा होगा कि इंडिया जो है उसने 10 शिप्स भी डिप्लॉय की हुई हैं रेड सी के अंदर। और रिसेंटली ये एक बात चली थी कि शायद भारत जो है उसने कोई 8 एक के करीब सबमरीन्स जो हैं वो भी इंडियन ओशन रीजन के अंदर भेजी हुई हैं। अभी थोड़े दिन पहले, कल I think if I am not wrong, कल की बात है, डॉक्टर जयशंकर भारत के जो मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स हैं, वो एक डिस्कशन कर रहे थे, एक लेक्चर दे रहे थे, I think Indian Institute of South Asian Studies जो नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर में है, उसमें वहाँ पे बहुत सारी बातें हुई, लेकिन उन्होंने एक बात जो की that is very interesting for me as a student of politics, मैं समझता हूँ कि उन्होंने सिंगापुर को ये कहा कि इंडिया की नेवी इस मुश्किल वक्त के अंदर जो रेड सी के अंदर सिचुएशन डेवलप हुई है उसमें आपकी मदद कर रही है। So anything you are getting from Red Sea in Singapore, we are making this happen. So वो हम उसमें बड़ा काम कर रहे हैं आपके लिए, अगर हम ना हो तो आपको ये प्रोडक्ट्स ना पहुंच सके। This is what is saying. वो ये कह रहे हैं कि अगर हमारी नेवी वहां पे काम ना करे, हमारी नेवी वहां पे ऑफेंसिव एक पॉस्चरिंग ना करे, तो आप सिंगापुर जो है वो उसकी सप्लाई चेन मुतासर हो सकती है। This is what he said. अब ये एक बहुत बड़ी मैं समझता हूँ डेवलपमेंट है इस सेंस में। गो के देखें, इंडिया और सिंगापुर के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, ये कोई आज के ताल्लुकात नहीं हैं, ये जिसे वो कहते हैं ना 80s के ताल्लुकात, 18th century के ताल्लुकात हैं, जब उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो जाया करती थी सिंगापुर जो है, और उस वक्त इंडिया, और इंडिया आपको पता है हर मुल्क के साथ ताल्लुक जो है वो जोड़ता है उस वक्त से जब जो the Muslims और the British ruled here. वो कहते हैं जी क्योंकि इंडिया के कनेक्शन तो थे ना, वो तो बाहर से लोग आए हुए थे, वो तो यहाँ के लोग नहीं थे। So they basically they tell the story this way. So अब वो कह रहे हैं कि जी हम अगर आज इंडिया उन ममालिक से है जिसने 1965 में सिंगापुर को रिकग्नाइज़ किया, तब से बड़े क्लोज रिलेशनशिप हैं, और जब इंडिया में जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का आया तो तब से सिंगापुर के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं, और एंड then जितने भी साउथ ईस्ट एशिया की ममालिक हैं उनके साथ जो एक लुक ईस्ट पॉलिसी थी, उस दौर से जो एक लुक ईस्ट पॉलिसी थी, उस हिसाब से वो कह रहे हैं कि भाई हमारे तो बड़ी कुर्बत है, बड़ी मोहब्बत है, बड़े मजबूत ताल्लुकात हैं, और ये कोई नई चीज़ नहीं है इन टर्म्स ऑफ इंडिया और सिंगापुर के ताल्लुकात के हवाले से। सो अगर आप इसको देखें एंड then आप इसको देखें कि तकरीबन इंडिया और सिंगापुर की जो I think जो बायलैटरल ट्रेड है that is around $35 billion, बहुत बड़ा नंबर है, इतना कोई थोड़ा नंबर नहीं है।